ओ शिट, मेरे सारे बाल झड़ गए। हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आज से करीबन डेढ़ महीना पहले मैंने स्मिटन से ट्रायल किट ऑर्डर किया था, जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया है। और उस किट में मैंने mamaearth का onion हेयर केयर रेंज लिया था। एंड एक किट जिस दिन डिलीवर हुआ था उस दिन मैंने इसका यूज भी शुरू कर दिया था, क्योंकि मेरा बहुत ही ज्यादा हेयर फॉल हो रहा था, इसीलिए इसको देख के मैं अपने आप को रोक ही नहीं पाई। और मन ही मन में ये भी सोचा था कि इसके पीछे दो सौ पचास रुपये मैंने खर्चा किया है तो इसका एक डिटेल review तो बनता ही है। बट कुछ ही देर बाद मुझे रियलाइज हुआ कि ऑलरेडी इसके ऊपर इतने सारे पॉपुलर वीडियो है तो मेरा वीडियो कौन ही देखेगा, कोई नहीं। I know, ये मुझे पता है, इसीलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट करूंगी। बट क्या डिफरेंट करूंगी वो पता नहीं था।
One hour later.
और काफी देर सोचने के बाद मेरे दिमाग में आइडिया आया, ये वीडियो अगर विद प्रूफ हो तो कैसा होगा।
That's a great idea.
ए रुक जरा, ए देख लाइव प्रूफ है।
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
हे भगवान, अब मैं क्या करूं, कौन देखेगा मेरा वीडियो, आप ही बताओ। प्रभु, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, आप ही रास्ता दिखाओ।
डर मत बालिके, तू वीडियो तो बना, तेरे वीडियो में जरूर दो।
क्या भगवान जी सच में मेरे वीडियो में दो लाख व्यू होंगे?
औकात में रहो बालिके, पूरी बात तो सुन लो।
हाँ भगवान जी बताओ।
पुत्री, तेरे वीडियो में दो चार व्यू जरूर होंगे, तुम मत डरो, तुम्हारे साथ मेरा आशीर्वाद है।
ओके भगवान जी, तो आपका नाम लेके शुरू करती हूँ।
अवश्य पुत्री।
दोस्तों, सबसे पहले इस शैम्पू को मैंने यूज किया था थर्टीन फरवरी को और आज है थर्टी मार्च जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, यानी कि इस किट को यूज करते हुए वन मंथ एटीन डेज हो गया है। व्हाट, पर इतना सा शैम्पू और ऑयल इतना दिन कैसे चला गया? कैसे चला वो आगे वीडियो में बताती हूँ, एक ट्रेजिडी है। दोस्तों, इस शैम्पू को जब मैंने पहली बार यूज किया था तो ये शैम्पू मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं, बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा था, क्योंकि इस शैम्पू में फोम नाम के बराबर होता है और मुझे फोम से नफरत है, मुझे फोम छूना भी पसंद नहीं है। तो मैं हो गई इम्प्रेस इससे, ये जानते हुए भी कि इसके इंग्रेडिएंट लिस्ट में cocamidopropyl betaine and polycutamine seven है और इनका साइड इफेक्ट है बालों में। एंड यही मैंने wow and Mamaearth onion kit range compare video में भी बोला था। बट हाँ दोस्तों, इस शैम्पू में फोम बहुत कम होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि इससे हेयर क्लीन नहीं होता है। विदाउट फोम ये शैम्पू बहुत ही अच्छे से बालों को क्लीन करता है और ये इस शैम्पू का बहुत ही अच्छा पॉइंट है। इसके बाद दोस्तों मैंने उसी दिन इसके कंडीशनर का भी यूज किया था और ये कंडीशनर मेरे लाइफ का I think दूसरा कंडीशनर है। इससे पहले मैंने एक ही कंडीशनर का यूज किया है और दोबारा यूज करने का हिम्मत नहीं हुआ है मेरा। छोड़ो उस कंडीशनर को, आते हैं इसके ऊपर। दोस्तों ये कंडीशनर बहुत ही कम अमाउंट में यूज करना होता है, इतना ही काफी है। और इस कंडीशनर को भी बाकी कंडीशनर की तरह ही शैम्पू के बाद ही यूज करना होता है, और इसे भी बालों में दो तीन मिनट के लिए लगा के छोड़ देना होता है। Then simply बालों को पानी से धो लेना होता है। दोस्तों इस कंडीशनर को धोने के बाद मैंने एक अजीब नजारा देखा जो आज से मैंने पहले शायद कभी भी नहीं देखा होगा। क्या मेरा हेयर सिल्की और स्मूथ हो गया था और इतना ज्यादा सिल्की हेयर मेरा मैंने कभी भी नहीं देखा था, जिस वजह से मेरे आंखों में पानी आ गया था। बट हाँ, साथ ही में मुझे ये भी पता था कि ये ओके ओके प्रोडक्ट है क्योंकि इसमें polycutamine seven and D sodium E D T है और इनका साइड इफेक्ट है थोड़ा थोड़ा हेयर में।
Really?
Yes yes, दोस्तों इस फर्स्ट हेयर वॉश के बाद मेरा इतना हेयर फॉल हुआ था एंड मेरा हेयर सूखने के बाद बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। I don't know आप लोगों को पिक देख के समझ आ रहा है या नहीं, मेरे हेयर में अलग ही साइन है एंड फ्रिजीनेस भी बहुत कम है। इससे पहले आप लोग अगर मुझे खुले बालों में देख लेते तो भूत समझ के जरूर भाग जाते और साथ ही में ब्लॉगर के जैसे कैमरा निकाल के बोलते कि गाइस ये देखो आज मैंने भूत देखा है। Then इसके बाद उसी दिन मैंने mamaearth onion हेयर ऑयल का भी यूज किया था और ये हेयर ऑयल मेरे top five onion hair oil के लिस्ट में है।
हाँ।
इसका इंग्रेडिएंट लिस्ट एकदम ऑसम है और बहुत ही लाइट है ये ऑयल, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। इस ऑयल को यूज करने के बाद मैं भूल ही गई थी कि मैंने बालों में ऑयल भी अप्लाई किया है। इस ऑयल को मैं इस गर्मी में भी यूज कर सकती हूँ। दोस्तों पिछले कुछ सालों में मैंने बहुत ही कम ऑयल यूज किया है बालों में क्योंकि मुझे ऑयल का चिपचिप एकदम ही बर्दाश्त नहीं होता है। इस वजह से मेरे बाल एकदम रफ एंड फ्रिजी हो गया था। बट इस ऑयल को फर्स्ट टाइम यूज करने के बाद मुझे समझ आ गया था कि यही है मेरे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। और दोस्तों मैंने इस ऑयल को थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से यूज किया था। कैसे पैर ऊपर और सर नीचे करके इस ऑयल को यूज किया था।
मतलब कुछ भी।
कुछ भी ऐसा कौन करता है, तू कर सकती है, भक्त चुप करो। मेरा मतलब है कि पुराने जमाने में हमारी दादी नानी जैसे बालों में ऑयल यूज करती थी, मैंने वैसे ही यूज किया है। दोस्तों मैंने इस ऑयल को रात में बालों में अप्लाई करके बालों को सेपरेट करके छोड़ दिया था। Then इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग उठने के बाद मैंने शैम्पू नहीं किया था और इसके बाद फिर से रात में बालों में अच्छे से ऑयल अप्लाई करके बालों को सेपरेट करके फिर से छोड़ दिया और ऐसे ही मैंने लगातार तीन दिन तक किया, जिससे मेरे बालों को इस ऑयल का गुडनेस थोड़ा सा ज्यादा मिलेगा एंड इससे शैम्पू का ओवर यूज भी नहीं हुआ, क्योंकि शैम्पू के ज्यादा यूज के वजह से भी हेयर फॉल ज्यादा हो सकता है। I know दोस्तों आप लोगों को ये तरीका बहुत ही अटपटा लग सकता है और बहुत लोग मुझे देहाती भी समझेंगे, बट दोस्तों मैं गाँव से हूँ और यहाँ पे पॉल्यूशन बहुत कम है तो मैं ऐसा कर सकती हूँ। और अगर कहीं बाहर जाना हो तो, तो क्या दस मिनट ही लगेंगे, शैम्पू कर लो और चले जाओ। ऐसा मैंने भी किया था मेरे एग्जाम के टाइम पे। सो दोस्तों ये तो हो गया इनका फर्स्ट यूज कैसा था। इसके बाद एक एक करके क्लिप देखो, इनके यूज के बाद मेरा हेयर फॉल कितना कम हुआ है या ज्यादा हुआ है।
दोस्तों इनको चौथे दिन यूज करने के बाद मेरा शैम्पू एंड ऑयल खत्म हो गया था और साथ ही में वीडियो भी स्टॉप हो गया। बट मैंने पहले ही सोच लिया था कि मुझे ये review विद प्रूफ करना है, इसलिए ऑलरेडी मैंने शैम्पू एंड ऑयल ऑर्डर कर दिया था। ये अलग बात है कि मैंने कैसे ऑर्डर किया वो सिर्फ मुझे पता है। कैसे क्या बताना नहीं, बताना नहीं बोला ना, बताना यार। ओके तो सुनो, मैं सरकार के पास गई और उन्हें बोला, ये नहीं घर वाले, सरकार मेरा शैम्पू और ऑयल खत्म हो गया है, प्लीज दिला दो मुझे, प्लीज सरकार दिला दो ना। आज से आपका हर बात मानूंगी, सुबह जल्दी उठूंगी, टाइम पे खाना खाऊंगी और रात को टाइम से पहले सो जाऊंगी। मुझे इनका बहुत ज्यादा जरूरत है, नहीं तो मेरे छोटे छोटे बाल भूखे मर जाएंगे। प्लीज सरकार हम पे दया करो।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
तो दोस्तों इसके खत्म होने के दो ही दिन बाद मेरा शैम्पू एंड ऑयल डिलीवर हो गया था। तो थोड़ा सा इनका शॉप देख लो। और दोस्तों इनको डे बाय डे यूज करते करते मेरा हेयर फॉल भी कम होता गया। बट इतने में से मेरा मन बिल्कुल भी भरा नहीं था। मैंने थोड़ा और ज्यादा एक्सपेरिमेंट करने का सोचा। दोस्तों एक्सपेरिमेंट के लिए मैंने एक वीक तक सिर्फ शैम्पू एंड कंडीशनर का यूज किया और ऑयल को स्किप किया, ये समझने के लिए कि इनमें कौन ज्यादा इफेक्टिव है। एंड जिस वीक मैंने सिर्फ शैम्पू एंड कंडीशनर यूज किया था उस वीक क्या हुआ देखो। ओ शिट, मेरे सारे बाल झड़ गए। एक्सपेरिमेंट के चक्कर में मैंने क्या कर दिया। बट इतना होने के बाद भी मेरा मन बिल्कुल भी भरा नहीं था। मुझे तो और भी एक्सपेरिमेंट करना था, इसलिए इसके बाद मैंने एक वीक तक सिर्फ ऑयल का यूज किया और शैम्पू एंड कंडीशनर को स्किप किया और साथ ही मैं दूसरे किसी शैम्पू का यूज किया था।
छोटी बच्ची हो क्या?
ऑयल का यूज करके हेयर फॉल में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, बट हाँ हेयर फिर से फ्रिजी हो गया था। तो दोस्तों क्लियरली समझ आ रहा है कि हेयर फॉल के लिए onion kit में सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है onion हेयर ऑयल। अगर आप लोग सिर्फ इस ऑयल का यूज करोगे एंड साथ ही में एक स्पेशल सप्लीमेंट का जिसका मैंने इनके साथ यूज किया था, तो आप लोगों का हेयर फॉल नाइन्टी परसेंट कम हो जाएगा। कौन सा सप्लीमेंट, तूने तो ये बताया ही नहीं। अगर उस सप्लीमेंट के बारे में जानना है तो वीडियो में फिफ्टी लाइक करो। फिफ्टी लाइक होते ही मैं वो वाला वीडियो अपलोड कर दूंगी। सो दोस्तों आज यहीं तक। पसंद आया हो तो लाइक करना और इस टाइप के प्रोडक्ट review रोस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना।